नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में आप सभी का स्वागत है। आज के जो ये वीडियो ट्यूटोरियल है, ये हमारे बीएलओ जो फील्ड में काम कर रहे हैं उनको ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहा है। आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल के अंदर हम गरुड़ा एप्लीकेशन के माध्यम से किस प्रकार पीएससी की चेकलिस्ट जो गरुड़ा एप्लीकेशन पे ईआरओ साहब द्वारा बीएलओ को दी गई है, उनका वेरिफिकेशन किस प्रकार करना है और उसकी चेकलिस्ट किस प्रकार हमको एंट्री करनी है, इसके संबंध में बताएंगे। सर्वप्रथम मैं आप सभी को बता दूं, सबसे पहले बीएलओ चेकलिस्ट वेरिफिकेशन करने के लिए आप गरुड़ा एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पे जाके अपडेट कर लें। जो लेटेस्ट वर्जन है गरुड़ा एप्लीकेशन का वह है 4.1.6। तो आप सभी से गुजारिश है, सबसे पहले आप अपना गरुड़ा एप्लीकेशन अपडेट करें। गरुड़ा एप्लीकेशन को अपडेट करने के बाद में आपको जो तीन डॉट वाला मेनू ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे दो नए ऑप्शन आपको दिए गए हैं, फ़ोटो सिमिलर एंट्रीज़ और डेमोग्राफिक सिमिलर एंट्रीज़। पूर्व में जो आपने फ़ोटो सिमिलर एंट्रीज़ की चेकलिस्ट भरी थी वह हार्ड कॉपी फॉर्म में, अर्थात आपको पेपर्स दिए गए थे जिनको आपने भरी थी, पर आयोग ने अब ये यूटिलिटी गरुड़ा एप्लीकेशन में ही दे दी गई है। जो फ़ोटो सिमिलर एंट्री है इसके माध्यम से आपको चेकलिस्ट को एंटर करना है। आप जैसे ही फ़ोटो सिमिलर एंट्री को क्लिक करेंगे तो ईआरओ साहब द्वारा जो आपको पीएससी के क्लस्टर्स ईआरओ साहब के पास शो हो रहे थे वो क्लस्टर्स आपको ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। जैसा कि जो बीएलओ अभी लॉगिन कर रखा है मैंने, उसमें टोटल 19 क्लस्टर्स मुझे दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए, ये सभी पीएससीज हैं जो आपके पार्ट से संबंधित है, जिनका आपको फील्ड में जाके वेरिफिकेशन करना है। जो सबसे पहले फ़ोटो सिमिलर एंट्री है, हम सबसे पहले उसी को क्लिक करके किस प्रकार चेकलिस्ट सबमिट करनी है वह समझते हैं। आपको फ़ोटो सिमिलर एंट्री की जो फर्स्ट चेकलिस्ट है उस पर क्लिक करना है। देखिए, जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको इलेक्टर की फ़ोटो, उससे संबंधित पीएससी आईडी, उसका एपिक नंबर और राजस्थान, अगर ये राजस्थान स्टेट का है, जो भी स्टेट है वह शो होगी। क्योंकि ये इलेक्टर आप ही के पार्ट का है, इसलिए इसके संबंध में समस्त जानकारी आपको इसके शो होगी, जैसा कि इसका नाम, रिलेशन नेम, उसके हस्बैंड का नाम, उसका एसी का नाम, आपका पार्ट नंबर और सीरियल नंबर। उसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है इन्फॉर्मेशन, जो बीएलओ साहब को इस इलेक्टर के बारे में दर्ज करनी है। जैसे ही आप इलेक्टर के पास जाएंगे फील्ड में, जो आपके पास ऑप्शंस होंगे उस इलेक्टर के संबंध में वह इसमें दर्ज करने। अगर आपको इलेक्टर वहाँ मिल जाता है तो आप ओरिजिनल दर्ज करेंगे, इलेक्टर वहाँ आपको नहीं मिलता है तो आप एब्सेंट दर्ज करेंगे। आपको वहाँ जाने के बाद उनके पड़ोस से या कोई और अगर उनके आसपास रहते हैं या उनके कोई रिश्तेदार वहाँ रहते हैं, उनसे पता चलता है इलेक्टर वहाँ नहीं रहते हैं और अब दूसरी जगह शिफ्ट हो गए हैं, तो आपको शिफ्टेड का चयन करना है।
और अगर आपको फील्ड में जाने के बाद पता चलता है कि इलेक्टर की मृत्यु हो गई है तो आपको डेड ऑप्शन क्लिक करना है। ऐसी संभावना भी है कि आप फील्ड में जाएँ, इलेक्टर उसको इलेक्टर को उसकी फ़ोटो दिखाएं और इलेक्टर ये कहता है कि ये फ़ोटो मेरी नहीं है, ये फ़ोटो गलत है। उस स्थिति में आपको जो लास्ट ऑप्शन है फोटोग्राफ नॉट मैचिंग, इस ऑप्शन को क्लिक करना है। मैं आपको बता दूं, ओरिजिनल के केस में आपको किसी प्रकार का कोई फॉर्म नहीं भरना है इलेक्टर का। और यदि इलेक्टर एब्सेंट, शिफ्टेड या डेड पाया जाता है, उस स्थिति में आप फॉर्म सेवन इलेक्टर का भरेंगे। और आखिरी स्थिति जैसा मैं बता रहा हूँ, फोटोग्राफ डिटेल्स नॉट मैचिंग, उस स्थिति में फॉर्म एट के माध्यम से आप इलेक्टर की फ़ोटो अपडेट करेंगे। साथियों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, टॉप पे लिखा हुआ है total total photo similar entries records to, अर्थात इसमें जो फर्स्ट रिकॉर्ड होगा वो आपके पार्ट से संबंधित होगा। और जैसे ही आप इसको स्क्रॉल करेंगे लेफ्ट साइड में, स्क्रॉल करने पर जो इससे संबंधित दूसरी प्रविष्टि है वह आपको शो होगी, जो कि आपकी विधानसभा से संबंधित नहीं होगी। ये दूसरी विधानसभा से संबंधित हो सकती है, आपकी विधानसभा से भी संबंधित हो सकती है, आपके पार्ट से संबंधित भी हो सकती है। जैसे ही आपको दूसरी एंट्री दिखती है तो आपको इलेक्टर से पूछना है, ये जो एंट्री शो हो रही है, क्या आप की इस एंट्री पहले कहीं दर्ज थी, क्या आपने अपना नाम पहले कहीं दर्ज करवा रखा है? तो अगर इलेक्टर कहता है कि हाँ ये मेरी एंट्री है और ये पहले किसी दूसरी विधानसभा में दर्ज है, उस स्थिति में आप डुप्लीकेट का चयन करेंगे। और अगर इलेक्टर कहता है कि मुझे इसकी जानकारी नहीं है, उस स्थिति में आप नो इन्फॉर्मेशन को क्लिक करेंगे। ये आपसे संबंधित जो पीएससी नहीं होगी, अर्थात आपके पार्ट से संबंधित पीएससी जो नहीं होगी, उसमें सिर्फ आपके पास दो ही ऑप्शन होंगे, डुप्लीकेट अथवा नो इन्फॉर्मेशन। जबकि जो पीएससी आपके पार्ट से संबंधित होगी उसमें आपके पास पांच ऑप्शन शो होंगे, ओरिजिनल, एब्सेंट, शिफ्टेड, डेड और photo matching details not matching. इस प्रकार आपको पीएससी की एंट्री करनी है। साथियों, ये तो दो पीएससी या दो एंट्रीज आती है उस स्थिति में है, आपके पास दो से अधिक पीएससी के रिकॉर्ड्स भी शो हो सकते हैं। जैसा कि ये पीएससी है, इसमें तीन रिकॉर्ड शो हो रहे हैं। ये देखिए, फर्स्ट रिकॉर्ड, इसमें अधिक ऑप्शन आ रहे हैं, ये आपके पार्ट से संबंधित है, आपके विधानसभा से संबंधित थी वो पीएससी, ये दूसरी विधानसभा से संबंधित है और दूसरे पार्ट से संबंधित है, इसमें दो ही ऑप्शन आएंगे। जो तीसरी पीएससी है, देखिए इसके अंदर भी दो ही ऑप्शन आएंगे, अर्थात आपके पार्ट से संबंधित जो पीएससी होगी उसमें पांच ऑप्शन आएंगे और दूसरे पार्ट से संबंधित जो पीएससी होगी उसमें दो ही ऑप्शन आएंगे। आशा करता हूँ पीएससी से संबंधित आपके जो भी डाउट्स होंगे वे अब क्लियर हो गए होंगे। इसके अतिरिक्त अगर आपके पास कोई और डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर अपना कमेंट कर दीजिए, आपके डाउट्स को रेक्टिफाई कर दिया जाएगा। धन्यवाद।